लेटर अप्लिकेशन और आर्टिकल आपके लिए बहुत ही फ़री फ़रकम नमबर देते हैं क्योंकि आपका आज का जो सेशन है लेटर अप्लिकेशन कैसे लिखें किस तरीके से लिखें कि पूरे 10 मार्क हमारे तुनंत हो जाएं तो इस वीडियो को कर दीजिएगा अपने अपने पूरे गृपों में सेर लाइक करना न भूलिएगा अंतर जरूर देखिए कैसे 10 नमबर अपना बनाओगे पहली बात सबसे पहले आपको करना क्या होगा जब भी लेटर और अप्लिकेशन लिखने की बात आएगी सबसे पहले मेरे हुनहार छात्रों आपको करना क्या है कि आपको पहले नीट एंड क्लीन राइटिंग होनी चाहिए आपकी नीट एंड क्लीन राइटिंग साफ सुथरी राइटिंग होनी चाहिए आपकी अगर आपको नमबर पाना है तो पहला काम ये है आपका दूसरा नमबर का काम है कि आपका ठीक है आपका फॉर्मेट सही हो आपका लेटर फॉर्मेट क्या हो सही हो format आपका सही होना चाहिए अगला आपको क्या करना है याद रखिए अगला काम आपका क्या होना चाहिए easy sentence में easy words का प्रियोग हो sentence में easy words का प्रियोग हो ज्यादा आप उसे tough words से न कहें कि कोई भी उसको समझना पाए ऐसा न हो ठीक है? अपनी अपनी भासा में लिखे जहां तक हो सके आप ये कोशिस करें कि वो आपकी भासा हो आप जिस तरीके से लिखने चाहिए आप अपनी विचार प्रस्तुत करें ठीक है? अगला आपको क्या है? ठीक है? आइडम्स और फ्रेजे से बचे आइडम्स और फ्रेजे से बचे फ्रेजे से बचे ठीक है? अगर इतना काम आप करते हैं तो आपको मैं कह रहा हूँ पूरे गारंटी के साथ कि आपका लेटर में दस नमबर पाने से कोई रो कही नहीं सकता है तेन मार्क्स आपके होंगे ठीक है? अब देखा जाए आगे आगे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे एक लेटर या अप्लिकेशन मैं आपको भी दिखाऊंगा कि कैसी लिखा जाएगा फॉर्मेट मैं देने जा रहा हूँ उससे पहले मैं आपको बताते चलू कि अगर आप सोच रहे हो कि एक बेश तयारी हमें करनी है और ये साथ नमबर हमें अपना बनाना है तो सबसे पहले मेरे प्यारे विद्यार्थियों आपको करना क्या है याद रहे कि आपको सबसे पहले जुड़ना होगा हमारे सुहम क्लासेज के टॉप हंड़ेट बैस दो हजार तेईस से जहां पे अगर आप जुड़ते हैं तो मात्र 899 रुपए में आपको डेली लाइव क्लास तो मिलेगा ही डेली प्रैक्टिस सेट एक एक टॉपिक की मिलेगी एप में और वहां पर ये पूरे साल भर की फीस होगी 899 रुपए और साथ में आपका ये सौरे बैस 1299 का फ्री होगा ये पैसा आपको नहीं देना है देना क्या है? 899 टॉप 100 बैस का पैसा देना है इस बैस को फ्री पाना है आपके हर दिन हर एक सब्जेट की इंपोर्टेंट तैयारी पूरे साल भर की तैयारी के साथ इससे जुड़ने के लिए आपको करना क्या होगा? सबसे पहले आपको तिकाई सुभम क्लासेज का ये अप्लिकेशन अपनी मोबाइल में इसके लिए करना क्या होगा? यदि आप darkly app से payment करते हैं अगर app से आप payment कर रहा है और यदि आप यूज करते हैं मेरा coupon code small letter P-I-Y-U-S-H S-I-R या आप यूज करते हैं P-I-Y-U-S-H space देखे S-I-R तो भी मिलते हैं आपको 100 रुपए की छूट यानि अब आप पासकते हैं मातर 799 में ही टॉप 100 बैच को मौकाम नहीं गवाना है महीने की 100 रुपए से भी कम खर्च में आप अपनी पढ़ाई को बेच्ट कर सकते हो अब यदि यहां से आप से payment करने में आपको समस्या हो रही हो तो आप इस दिये गए नंबर में से किसी भी नंबर पे payment करके उसका screenshot इस कूपन कोट के साथ भेज दीजिए आपको 10 मिनट के अंदर टॉप 100 बैच 2000 तेईस से जोड दिया जाएगा तो मेरे प्यारे बच्चों देर आपको नहीं करनी है तो चले आते हैं हम आपके letter format पे क्या होगा हमारा चुकि इस साल business letter पढ़ना नहीं है हमको तो complaint letter पढ़ना है तो इसका letter format देखेंगे क्या होगा सबसे पहले बच्चे जितने लोग देख रहे हो मैं अभी भी कहूँगा अपने अपने ग्रूप में share कर दो सबको पता हो जाना चाहिए कि सबसे आसान होता है complaint letter लिखना किस तरीके से लिखा जाएगा सबसे पहले sender address आप भेज रहे हो आप अपने पता दो date receiver address जिसको ये पत्र मिलेगा यहाँ पे उसका address आप किस topic पे आप लिख रहे हो mention करो यहाँ पे अपनी complaint किस बारे में आपने complaint किया हुआ है फिर नीचे आपका salutation होगा यानि आप dear mr. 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 उनको यहाँ पे लिखोगे फिर आप यहाँ से ठीक नीचे से लिखना इस्टार्ट कर दोगे जो आपकी complaint है ठीक है नीचे आप ठीक है परिचे भी अपना उसमें include करोगे main region पत्र लिखने का ठीक है और फिर क्या आप चाहते हो वही conclusion यानि यह सारी चीजे उस paragraph में होंगी फिर नीचे जब आप letter को बंद कर रहे हो तो आप लिखोगे yours faithfully ठीक है यहाँ पे और अपना नाम यह आपका letter format है तो एक letter देखते हैं आपके सामने देखें आपके सामने एक letter लिखा हुआ question है बच्चा पहले question को पढ़ लेते हैं ऐसे ही question पिछली बार आया था exam में कह रहा कि corporation चंडी गर complaining that कि wrist watch you recently bought from them does not function ठीक है आप क्या करिए write a letter to MS हम्ट corporation चंडी गर को हम्ट चंडी गर को एक सिकायत करते हैं पत लिखिए कि जो आपने wrist watch यानि कलाई गरी जो आपने उनसे खरीदा था does not function properly उनके जो function है वो सही से काम नहीं कर रहे हैं and ask for a replacement और उनसे बदलने को कहिए you are दिप्ती और दीपक गुपता या आप तो दिप्ती गुपता हो या दीपक गुपता अगर फिमेल हो तो आप यानि जो अगर दे दे नाम एक्जाम में तो लिखना है आएसे न दे तो आपको वहाँ पे नाम नहीं यूज करना है तो आप यदी गर्ल हो तो दिप्ती गुपता गुआ हो तो दीपक गुपता आपका आप एड्रेस ये दो वहाँ का रिसीवर एड्रेस 450 सेक्टर 20 चंडी गर्ड चलिए अब इसका देखो जैसे मैंने फार्मेट बताया था एक पेज आप फ्रेस पेज पे लिखोगे बोर्ड एक्जाम के एकदम फ्रेस पेज पे ये नहीं की आधा बच्चा नीचे वही से लिखना सुरू कर दे पेज में तंजूसी नहीं पूरा फ्रेस पेज लेना मेरे प्यारे बच्चो phrase page पे लिखोगे ठीक है अब यहाँ से answer देंगे देखिएगा copy और column पहले बताओ सब लोग लेके बैठ गए हो जितने देख रहे हो copy column है आपके पास चलो तब लिखो तो यहाँ पे आप पहले sender address लिख रहे हो जहाँ भेज रहे हो वहाँ चलो तो क्या दिया था लिख रहे हो रो 450 sector 20 Chandigarh March 1 2021 लिखा गया date समय का Chempting Corporation अब यहाँ पे क्या customer complaint division Chandigarh यह वहाँ का address है अब आप एक line का gap करना है आपको लेटर एकदम सीधा जित word के नीचे है वही word आ रहा है ऐसे ही लिख रहे है सीधा लेटर यह जब छोड़के subject के लिए एक line का gap करके subject complaint regarding the functioning of watch and its replacement on February 26 ठीक है आप replacement के लिए आप complaint कर रहे हो ठीक है जो उसमें दिया गया था question में वही चीज निकाल के आपने या लिख दिया अब जब हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ आप नीचे आपको salutation आपको देना है क्या sir हो तो sir maim हो तो maim कोई एक लिखना है यह नहीं कि आप करना कि sir ji तो type किये थे sir और maim दोनों type किये थे हम भी sir और maim दोनों लिखेंगे एक लिखना ठीक है अब जैसे जो बात होती देखो पूरी बात अपनी बताए जाते जैसे किसी को हम कोई बात रहती किसी फलाने ब्यक्ति को सुनाते जानते हो ऐसे इसे हुआ था तो आप अपने पूरे उस लेटर में जैव जिस तरीके से सिकायत करना चाहते हो समझ जाओ हम किसी दुकान को जाएंगे और इसी से कहेंगे तो बस यहाँ थोड़ा सा सुरुवात में संबान देती हुए कहना है बाकी अपने बात पूरी रखनी है I bought a Titan watch टिक है Model number 2356 वर रुपीज 5500 from your store मैंने पच्पन सो रुपे की एक रिष्ट वाच आपकी दुकान से खरीदी और अनफॉर्चनली दुरभाग के से your product has not performed well आपका यह product है अच्छे से काम नहीं कर रहा है The watch does not work half the time despite several attempts at changing its battery कितनी पार इसकी battery change हो गई लेकिन यह क्या है आधा भी वर काम नहीं कियता है I am highly disappointed मैं बहुत ही ज्यादा निरास हूँ because such an act of neglect is not expressed from such a worse store क्योंकि ऐसे store से मैंने कभी खरदाने उमीद नहीं थी ठीक है इतने नामी गिरामी store से खरिदने के बाद मैं ऐसी उमीद नहीं की थी आपका है चेंप्टी नाम है एक brand है आपका अब to resolve the problem समस्या को खत्म करने के लिए I would appreciate you changing the watch with a new fully functioning model एक नए model के सारे घड़ी को बदल दीजे I have the receipt intact मैं इसके साथ जो मैंने लिया उसकी receipt लगा दूंगी Inclosed are the copies of receipt along with the guarantee card जो guarantee card मिला उसकी भी receipt मैं दे दूंगी I look forward to your reply and resolution to my problem and will wait until the week before seeking help from consumer productive agency मैं उम्मीद करती हूँ कि अगले हपते तक यह सारी चीजे समस्या है दूर हो जाएंगी ठीक है प्लीज अगर जब आप यह कर लेना तो क्या करना प्लीज Contact me at the above address of my phone जो मैंने ऊपर address दिया या तो आप उसी address पे मुझे भेज दीजिएगा या contact my phone फला फला access पूरा नंबर मुवाइल नंबर आपको पूरा नहीं लिखना है लाश्ट में ऐसे ही access कर देना है इधर आओगे आप योर सिंसियरली आगर आप गर लहें तो लिखेंगी दिप्ती गुपता वह हैं तो दीपक गुपता ये जाम में जब question में देगा कि आप ये नाम लिखो तो लिखना है other y, x, y, z तो मैं आपको बता दिया कि ये later format है अब ज़्यादा से ज़्यादा लिख कर प्रैक्टिस करोगे राइटिंग को अच्छा करोगे तो ही बेष्ट बनोगे ठीक है और इसके लिए करना क्या है आपको सबसे पहले अगर आप चाहते कि ऐसे ही कई सारे later के format और important later आपको मिले तो उसके लिए करना क्या आपको जुड़ना होगा हमारे top 102 2023 से जहां पर आपको मिलते हैं मात्र 899 रुपए में ठीक है पूरे साल भर की तयारी हर एक class हर एक दिन हर एक subject की साथ में आपको 1299 का ये सौरे बैस बिलकुल free इसका पैसा आपको नहीं देना है इसके लिए करना क्या होगा आपको सबसे पहले आपको हमारे सुभम classes के application को Google Play Store से अपनी mobile में download कर लेना है जहां पर आपको payment का option आएगा वहां से आप payment करके directly top 100 पैस गो जाते हैं इससे जुड़ सकते हैं यदि आप payment करते हैं यदि आप यूज करते हैं मेरा ये coupon code PYUSHSIR या PYUSHSIR तो आपको मिलते हैं पूरे 100 रुपए की छूट यानि अब आप पासकते हैं मात्र 799 रुपए में पूरे साल भर की तयारी डेली लाइब क्लास हैंड राइटिंग नोट्स स्मार्ट क्लास नोट्स प्रैक्टिस सेट चैप्टर वाइज इंपोर्टेंट कोश्चन आंसर लाज्ट थ्री इयर के पेपर सालुसम और यदि यहां से पेमेंट करने में आपको समस्या थोड़ी से भी आ रही हो तो आप इस दिये गए नंबर पे किसी एक नंबर पे पेमेंट करके आप डारेक्ले जुड़ सकते हैं और उसका स्क्रीन सौर्ट इस कूपन कोट के साथ भेज दिजिए तो मेरे प्यारे बच्चों उम्मीद करते हैं कि आज के क्लास आपको अच्छी लगी है अगर अच्छी लगी है तो कर दिजिए इस वीडियो को लाइक और सेयर करना न भूलिएगा कमेंट बाक्स में कमेंट जरूर करिएगा कि हाँ आज की क्लास कैसी थी और आप रेडियो की डेली आप प्रेक्टिस करोगे तो अब कर दिजिए हमारे सुभम क्लासेज के चैनल को सब्सक्राइब भी वेल आइकन प्रेस करना न भूलिएगा टैंक यू गुड लग